Hello everyone, welcome to this brand new YouTube video. हमने दो पार्ट्स में इक्विटी ट्रेडिंग इंट्राडे के लिए आप लोगों के साथ में शेयर करी थी एंड उस पर आप लोगों ने इतना प्यार बरसाया, वो वीडियो बहुत अच्छा परफॉर्म किया, इसलिए मैं उसी का एक सीक्वेंस्ड वर्जन लेकर आया हूं आपके लिए, जहां पर मैं आपको positional trading सिखाऊंगा। इंट्राडे ट्रेडिंग उन लोगों के लिए होती है जिनके पास टाइम है दिन में मार्केट को वॉच करने का, बट अगर आप बिजी प्रोफेशनल हो, आप एक स्टूडेंट हो, या फिर आप कहीं पर जॉब करते हो, या कोई भी ऐसी चीज जो आपको दिन में ऑक्यूपाइड रखती है, फिर भी आपको ट्रेडिंग में या stock market में इन्वेस्ट करने की इच्छा है, तो उसके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है positional trading. Positional trading को swing trading भी कहा जाता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, बट मैं आपको यहाँ पर swing trading जो कि एक लंबे टाइम फ्रेम, मतलब सात दिन, आठ दिन एंड सो ऑन, इससे भी ज्यादा टाइम फ्रेम की ट्रेडिंग को हम लोग पोजिशनल या swing trading बोलते हैं। यहाँ पे जो आपको रिटर्न्स मिलते हैं वो बहुत बड़े होते हैं, फॉर एग्जाम्पल बीस परसेंट से तीस परसेंट। इनफैक्ट जब मार्केट में बुल रन आया था in twenty twenty one, I clearly remember अपना एनालिसिस मैंने शेयर किया था, UPMARKET ACADEMY में पिछले दो साल से रन कर रहा हूँ। दो हज़ार इक्कीस में कोल इंडिया के स्टॉक का एनालिसिस मैंने शेयर किया था and it gave almost one hundred percent return in a few weeks, मतलब शायद चार से पांच हफ्ते के अंदर अंदर वो चीज़ वन हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देकर गई थी। तो इस टाइप के मैसिव रिटर्न्स आपको positional trading में मिल सकते हैं अगर आप लोग सिस्टम को फॉलो करते हुए positional trading करते हो। अगेन ये positional trading प्रॉपरली मैं आपको दो पार्ट्स में एक्सप्लेन करूंगा। पहला पार्ट ये है, दूसरा पार्ट प्रैक्टिकल होगा। So make sure you watch this video till the end ताकि आपको समझ आए positional trading क्या होती है। And without wasting any time let's get started. So guys, सबसे पहले पूरी स्क्रीन हम लोग क्लियर कर देते हैं और अब ये समझते हैं ये positional trading, what does this mean. देखो, positional trading या फिर swing trading, इनका मतलब ये होता है कि आप अपने ट्रेड को for a longer period of time hold करते हो इन दी एक्सपेक्टेशन कि मार्केट मेरे ट्रेड की डायरेक्शन में जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आपने एनालिसिस किया कि रिलायंस आने वाले दो महीने में मेरे को लगता है कि टू थाउजेंड का ट्वेंटी टू हंड्रेड होने वाला है, राइट? सो सॉरी ट्वेंटी टू हंड्रेड होने वाला है। तो आप यहां पे रिलायंस को बाय करते हैं एंड जब तक आपका ये टारगेट विच इज ट्वेंटी परसेंट जब तक ये हिट नहीं होता आप लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट नहीं करते। सेकेंडली, अगर आपका मान लेते हैं आपने 2200 का टारगेट लगाया तो हो सकता है आपने 1925 का या 1950 का एसएल लगाया हो। तो या तो ये एसएल हिट हो या ये टारगेट हिट हो, तभी आप एग्जिट करोगे, अदरवाइज आप एग्जिट नहीं करोगे। तो swing trading या positional trading in a long, in a short form हम क्या बोल सकते हैं भाई, थोड़े लंबे टाइम के ट्रेड होते हैं जहां पर हमें पैसा थोड़ा सा ज्यादा इन्वेस्ट करना पड़ता है in terms, in order to get a good return. But अगर आपके पास ज्यादा पैसे नहीं है, let's say आपके पास दस हजार रुपए हैं जो आप इन्वेस्ट कर सकते हो, तो क्या इससे भी आप एक अच्छी इनकम कमा सकते हो पोजिशनल या swing trading को यूज करके? तो इसका जवाब है हाँ और ना। ना क्यों? क्योंकि भाई देखो stock market है, किसी कोई ऐसा गुरु मंत्र नहीं है इसमें जो आप हमेशा ही कमाओगे। Obviously there are disclaimers and there is a chance of risk, so considering that मैं आपको बता रहा हूं, even if you are making twenty percent of this ten thousand in two months, तो आप दो हजार रुपए दो महीने में तो कमा ही पा रहे हो। Now if you only have ten thousand to invest, I think दो हजार रुपए अगर आपके पास आ रहे हैं तो वो आपके लिए एक अच्छी इनकम uh, है, because ten thousand is a very small amount and twenty percent return on that is very good. कभी भी अमाउंट पर मत जाना, हमेशा परसेंटेज रिटर्न पे जाना। कैपिटल आपका छोटा है वो मार्केट की गलती नहीं है, मार्केट रियलिस्टिक रिटर्न देगा आपको और रियलिस्टिक रिटर्न पे डिपेंड करता है आपका कैपिटल कितना है, उसके बेसिस पर आपको उस पर पैसा कमा पाओगे आप। सो एनीवेज, ये मैंने आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू दिया कि क्या होती है swing trading, क्या होती है positional trading. अब मैं आपको प्रॉपरली सिस्टमैटिकली बताने वाला हूं कि आप कैसे swing trading से या positional trading से एक रेगुलर इनकम जनरेट कर सकते हो। ऑब्वियसली रिस्क बीइंग देयर कि भाई market is a very you can say unpredictable thing and until and unless you are properly educated about that, आपको अपना पैसा किसी भी स्टॉक में किसी के भी कहने पर या किसी भी इंडेक्स में नहीं लगाना चाहिए until and unless you feel और you have an expert advice with you. Alright, so now कैसे हम लोग positional trading को या swing trading को अपने करियर में अप्लाई कर सकते हैं? दो स्टेप्स हैं। सबसे पहला ट्रेड प्लानिंग और दूसरा रिस्क मैनेजमेंट। ट्रेड प्लानिंग जो है इसके अंदर एक ट्रेडिंग सिस्टम भी इंक्लूडेड होता है। ट्रेड प्लानिंग के अंदर एक ट्रेडिंग सिस्टम भी इंक्लूडेड होता है और उस ट्रेडिंग सिस्टम के बेसिस पर ही रिस्क मैनेजमेंट करके हम लोग पैसे बनाते हैं। बट जैसा मैंने कहा, वीडियोस में बहुत लंबे नहीं बनाता, छोटे वीडियोस, अच्छे इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाने का मेरा मोटिव रहता है। तो ये trading system for positional trading मैं आपके साथ नेक्स्ट पार्ट में शेयर करूंगा। जैसे मैंने इक्विटी ट्रेडिंग में आपको एक वीडियो इंट्रोडक्शन का दिया था, एक वीडियो मैंने आपको सिस्टम का दिया था, तो ये वीडियो में मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगा कि कैसे आप सक्सेसफुल बन सकते हो इस काम में, और सेकंड पार्ट में मैं आपको एक बहुत ज्यादा सॉलिड सिस्टम दूंगा जिसको अगर आप अप्लाई करते हो ऑन योर रिस्क तो आप लोग पैसे बना सकते हो। Now moving on, risk management और ट्रेड, ट्रेड प्लानिंग, ये दो चीजें हैं जो किसी भी, अ, बंदे के ट्रेडिंग करियर का कोर होती है या फिर एक बेस होता है। अब आप इसमें पैसे कैसे कमा सकते हो, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले देखो, आपको कैपिटल मेंटेन करना है अपना। लेट्स से आपका कैपिटल है 1 लाख रुपीस, ठीक है। अब इस 1 लाख के कैपिटल पे आपको किस टाइप के रिटर्न्स एक्सपेक्ट करने हैं। सबसे पहले वही तीन चीजें जो मैं हमेशा बताता हूं, हिट रेट, रिस्क रिवॉर्ड और रिस्क पर ट्रेड। क्योंकि यहां पे हमारा टाइम फ्रेम बढ़ जाता है, हम लोग एक दिन की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एक हफ्ते की, दो हफ्ते की, चार हफ्ते की, आठ हफ्ते की। तो यहां हमारा जो रिस्क पर ट्रेड है ये बहुत वैरी करता है। वैरी क्यों करता है? क्योंकि अगर मैंने ट्रेड 3 महीने का लिया है और वहां पर मैं 2% का रिस्क ले रहा हूं, तो 3 महीने में कोई भी स्टॉक मेरी एंट्री प्राइस से 2% नीचे या ऊपर जा सकता है, हिटिंग माय स्टॉप लॉस। यहां आपको थोड़ा समझदारी के साथ में काम करना होता है and you have to understand यहां पे रिस्क रिवॉर्ड सबसे मेजर रोल प्ले करता है। Swing trading के अंदर आपके मेजोरिटी ट्रेड्स का डिसीजन बेस्ड होता है ऑन योर रिस्क रिवॉर्ड। अगर आप लोगों को एक रिस्क रिवॉर्ड मिलता है वन इस टू फोर का, तो आप लोग ट्रेड लेते हो, या वन इस टू थ्री का। मैं इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर बोलता हूं भाई यूजर्स को, अ, व्यूअर्स को कि आप one is to one point five, one is to two का मिनिमम रिस्क रिवॉर्ड लो। सिमिलरली रिस्क रिवॉर्ड अगर आप लोग positional trading या swing trading करते हो तो minimum one is to three, one is to two, one is to two के नीचे तो जाना ही नहीं है। इसके नीचे अगर आप गए तो सारी चीज़ें खराब हो जाएंगी। एंड मैं इनफैक्ट ये बोलूँगा कि वन इस टू थ्री मेंटेन करने की कोशिश करो, बट बीइंग अ बिगिनर मैं समझता हूँ वन इस टू थ्री के ट्रेड्स आसानी से नहीं मिल पाते हैं, इमोशनली आप उनको होल्ड नहीं कर पाते। तो for a for the time being 2-3 महीने के लिए आप वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड भी मेंटेन कर सकते हो। Now as soon as you find out your risk reward ratio, आपको ये पता चल जाएगा कि भाई मेरा टारगेट कितना है। आपको अपना बेसिकली ये देखना है, अगर मैं यहां बाय करता हूं 2000 रुपए पर और मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं कि मार्केट जाएगा 2200 तक, तो यहां पर मेरा टारगेट कितना बन रहा है, 200 पॉइंट का, विच इज 20%। अब आपको अपने एसएल को देखना है। अब आपको ये देखना है भाई कि क्या कोई मेजर सपोर्ट लेवल आ रहा है 1950 पर। अगर हाँ तो आपको वन इस टू फोर का ट्रेड मिल गया। फिर आपको देखना अच्छा 1950 पर सपोर्ट नहीं है, कोई बात नहीं, 1900 रुपए पर है, बढ़िया, अगर है तो, तो आपको वन इस टू टू का ट्रेड मिल जाएगा। बट अगर उससे नीचे जाता है आपका स्टॉप लॉस तो आपको उस ट्रेड को नहीं लेना है। In short what I am trying to say is, once you find out your target, once you find out your target, look for the best SL. और कई लोग ऐसा करते हैं कि उनका स्टॉप लॉस बन रहा होता है उन्नीस सौ रुपए का और वो स्टॉप लॉस लगा देते हैं उन्नीस सौ पचास पे, ताकि उनका risk reward one is to three हो जाए या वन इस टू फोर हो जाए। बट एक्चुअली इसका रिजल्ट ये होता है कि भाई आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, मार्केट उन्नीस सौ फोर्टी से पलट जाता है एंड आपके टारगेट की तरफ चला जाता है। यही अगर आप रिस्क रिवॉर्ड कम कर, ज्यादा करने के चक्कर में अगर आप ये गलती नहीं करते तो आप वो दो सौ पॉइंट जरूर कमाते। एक बात का ध्यान रखना, रिस्क रिवॉर्ड को मैन्युपुलेट नहीं करना है, जेन्युइनली जो भी स्टॉप लॉस बन रहा है उसको हमें मेंटेन करना है, ठीक है। तो वन इस टू टू का हम लोग रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन मिनिमम करके चलेंगे। रिस्क पर ट्रेड हमारा क्या रहेगा, maximum ten percent of our capital and minimum five percent तो हमको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि बड़ा टाइम फ्रेम है, बड़ा ट्रेड है। दिस बीइंग, uh, दस परसेंट के ट्रेड, दस परसेंट का जब आप रिस्क ले रहे हो तो आपका trade more than one month का होगा, और जब आप फाइव परसेंट का रिस्क ले रहे हो तो आपका trade more than one week का होगा, ठीक है। ये आपका बेसिक स्ट्रक्चर होगा कि आप कितना पैसा खो सकते हो। मैं हमेशा पहले बताता हूं कि आप कितना पैसा खो सकते हो, क्योंकि वो एक रियलिटी है, उसके बाद बताता हूं कि आप कितना पैसा कमा सकते हो। नाउ कमिंग बैक टू कि आप कितना पैसा कमा सकते हो, considering a hit rate. Hit rate मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है क्या होती है। आपने अगर सौ ट्रेड लिए तो उन सौ ट्रेड्स में से कितने ट्रेड्स में आपका टारगेट हिट हुआ उसको हम लोग हिट रेट बोलते हैं। कंसिडरिंग आपकी हिट रेट फोर्टी परसेंट आप मेंटेन कर पाते हो और वन इस टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड आप लोग मेंटेन कर पाते हो, या फिर हम लोग बोल देते हैं एक बार के लिए वन इस टू टू ही आप मेंटेन कर पाते हो, तो आप किस तरीके से इस सिस्टम को जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा उसको यूज करके पैसा बना पाओगे। Let's have a look at it. So one is to, uh, मतलब मान लेते हैं हम लोगों ने हंड्रेड ट्रेड्स लिए, टेन परसेंट हमारा रिस्क था एंड ट्वेंटी परसेंट हमारा रिवॉर्ड था, तो risk was ten percent and reward was twenty percent, ठीक है। हमने फोर्टी ट्रेड्स लिए तो वन इस टू टू के हिसाब से हम लोगों ने फोर सिक्सटी ट्रेड्स में sixty percent of our capital was lost and in forty trades we made we made eighty percent of our capital. तो नेट में हम लोगों ने twenty percent of our capital बनाया है। ऑलराइट, नेट में हम लोगों ने twenty percent of our capital बनाया है एंड इसमें से मैं ब्रोकरेज और स्लिपेज हटा दूं तो सत्रह से अट्ठारह परसेंट का रिटर्न आप लोगों ने यहाँ पर इजीली निकाला होगा, बिकॉज नंबर ऑफ ट्रेड्स यहाँ पर कम होते हैं तो ब्रोकरेजेस थोड़ी सी कम लगती हैं। This I am talking about for a, इसमें हम लोगों ने फोर टू फाइव मंथ्स और six months, you can say six months का टाइम फ्रेम हमने यहाँ पर पकड़ा है। ऑलराइट, सो ओवर हियर ये हंड्रेड ट्रेड्स की जगह let's consider this ten trades, because छह महीने में आप सौ ट्रेड तो ले नहीं पाओगे। एनीवेज, सो नाउ सिक्स मंथ्स में आपने अपने एक लाख रुपए के कैपिटल पे एटीन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट कमाया।
नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में आप और एटीन थाउजेंड कमाओगे, राइट? नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में लेट्स से आप लोगों का रिस्क रिवॉर्ड इतना ही रहता है, नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में आप और एटीन थाउजेंड कमा लेते हो। तो after one year you are plus thirty six percent and this is an average return of a good swing trader. अगर एक अच्छा स्विंग ट्रेडर है, पोजिशनल ट्रेडर है, तो वो साल के छत्तीस परसेंट का रिटर्न निकाल लेता है। मैं ये नहीं कह रहा आप ये निकाल लोगे, आप ये निकाल सकते हो। Why, how? By following the right systems and gaining the right education and information for, for doing this. Alright, तो ये छत्तीस परसेंट के रिटर्न की हमने बात करी। अब अंडरस्टैंड करना जो मैं कह रहा था, बहुत बड़ा कंपाउंड इफेक्ट यहाँ पर swing trading में होता है। लिटरली मार्केट में इतने एग्जाम्पल्स हैं, लोगों ने एक लाख से शुरू करा and they have reached till ten crore in a small time frame of five to six years by compounding their income. कैसे? अभी तक मेरा दस परसेंट क्या था, एक लाख का दस percent is ten thousand rupees, but अब मेरा कैपिटल हो गया वन लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड। तो अब मेरा रिस्क भी बढ़ गया है। अब मेरा दस परसेंट कितना है, थर्टीन पॉइंट सिक्स के, एंड मेरा रिवॉर्ड कितना है इसका double, it would be twenty seven point two K, right? तो यहां पर मैं सात हजार सेवन पॉइंट टू के एक्स्ट्रा कमा रहा हूं पर trade. Are you getting that point? तो हर दस ट्रेड पर आप सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज एक्स्ट्रा निकाल रहे हो। ये जो कंपाउंडिंग इफेक्ट होगा, इसको अगर आप लोग मल्टीप्लाई करते जाओ अपने कैलकुलेटर में खोल के, तो after a period of time you would make a very good amount of money. How? By compounding. Alright, so let's consider, एक बार मैं आपको कैलकुलेशन करके दिखा देता हूं यहाँ पे। सो लेट्स से आपका फर्स्ट ईयर में आपने अपने कैपिटल को थर्टी सिक्स परसेंट ग्रो कर लिया and now your capital is one lakh thirty six thousand, ठीक है। अब सेकेंड ईयर में मैं इसका थर्टी सिक्स परसेंट लूंगा, which would be one lakh eighty four thousand, one lakh eighty four thousand nine hundred sixty plus thirty six percent. Third year में प्लस थर्टी सिक्स परसेंट मैं और करता हूँ तो it would be two lakh fifty one thousand five hundred something. And then again fourth year में this would be three lakh forty two thousand one hundred sixty eight. Fifth year four lakh sixty five thousand three hundred forty nine. Then मैं आपको ऐसा टेन ईयर्स तक का करके दिखाऊंगा। सिक्स्थ ईयर में six lakh thirty two thousand eight hundred seventy five. Seventh year में eight lakh sixty thousand seven hundred ten, eighth year में eleven lakh seventy thousand five hundred sixty five, ninth year में it would be fifteen lakh ninety one thousand nine hundred sixty nine, fifteen lakh, right, plus thirty six percent. So by the end of tenth year you would be having twenty one lakh sixty five thousand seventy eight rupees in your trading account just by compounding. And when you, as you become a good trader, ये रिटर्न बढ़ता जाएगा। हो सकता है कम हो, हो सकता है कुछ साल आप इतना ना कमा के थोड़ा कम कमाओ, but just by following the compounding method here is the number and somewhere आप इसके आसपास आ पाएंगे। But then again what am I saying, क्या ये गारंटीड है? No, it depends on two things, knowledge and discipline. ये दो चीजें अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग ये रिटर्न्स कभी नहीं बना सकते। This I will give you in the next part and that is a very good system जो मैं खुद यूज करता था। क्या मैं आपको इसलिए दे रहा हूं कि आप अपना सारा पैसा लगा दो इस पे? नो। मैं किस तरीके से swing trading करता हूं, हाउएवर मैं swing trading बहुत कम करता हूं। मैं मेजरली अगर लंबे टाइम फ्रेम का ट्रेड लेता हूं तो that is an option selling, but since I am considering you are a beginner, तो यहां पर आप लोगों को मैं नॉलेज जरूर दे दूंगा। डिसिप्लिन आपको खुद क्रिएट करना पड़ेगा, then only you can experience returns like this. तो I hope यहां तक आपको बहुत अच्छे से समझ में आया what I am talking about. और ये जो swing trading है एक बहुत बड़ा बिजनेस है, काफी सारे लोग swing trading के थ्रू एक बहुत अच्छी इनकम स्ट्रीम बना लेते हैं। एंड अगर आपको भी धीरे-धीरे पैसा लगाने की इच्छा है तो आप लोग इसके थ्रू स्टार्ट कर सकते हो। Now comes the main question कि सर मिनिमम कैपिटल कितना चाहिए? तो देखो मिनिमम कैपिटल आपको चाहिए एटलीस्ट टेन थाउजेंड, और अगर आपका कैपिटल छोटा है तो आप सिर्फ बाइंग करके ही swing trading कर पाएंगे। क्यों? Because equity के अंदर हम लोग एक शेयर को for more than one day सिर्फ बाय कर सकते हैं। अगर हमको किसी शेयर को बेचना है तो हम लोगों को उसके फ्यूचर्स को शॉर्ट करना पड़ता है, because हम लोग किसी भी इक्विटी को या एसेट क्लास को डायरेक्टली शॉर्ट नहीं कर सकते for more than one day. Alright, क्या लॉजिक है, क्या है, अगर उस पर वीडियो चाहिए कि शॉर्ट करना कैसे काम करता है तो कमेंट करके बताना। बट एज ऑफ now हम लोगों को अगर कोई equity share more than one day के लिए बेचना है तो हम लोग वो नहीं कर सकते, उसके लिए हमें इक्विटी से फ्यूचर्स में शिफ्ट होना पड़ेगा। एंड फ्यूचर्स में ट्रेडिंग करने के लिए तो मैं सबको ये बोलता हूँ मिनिमम कैपिटल फाइव लाख चाहिए। तो अगर आपको अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, मार्केट बुल रन में रहता है, तो आप दस हज़ार रुपये के कैपिटल से भी swing trading स्टार्ट कर सकते हैं एंड अपना एक अच्छा करियर का, अच्छे करियर का एक नींव रख सकते हैं। सेकेंड पार्ट में मैं आपके साथ बहुत सारी चीज़ें शेयर करूंगा, बहुत सारी नॉलेज, बहुत सारे सिस्टम शेयर करूंगा। So make sure you like this video. इस वीडियो का टारगेट ढाई सौ लाइक्स का रखते हैं ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुंचा पाऊँ और सेकंड पार्ट भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। सो मेक श्योर आप इसको अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करो। अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट करना मत भूलना। Thank you so much for watching guys. This is Divyam Parashar signing off. Take care, bye bye.